नमस्कार, स्वागत है आपका News 69 में। मैं हूं आपके साथ अंकिता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
पनागर थाना अंतर्गत मझगवां में सतीश वंशकार के द्वारा देव प्रकाश दुबे पर शासकीय भूमि पर कब्जा कर उसके साथ मारपीट की कलेक्टर में शिकायत की गई थी, जहां अपर कलेक्टर के द्वारा जांच के आदेश दिए गए थे। वहीं आज पटवारी के द्वारा उक्त भूमि की जांच की गई। वहीं मौके पर पाया गया कि खसरा नंबर एक सौ इक्यावन, एक सौ बावन, एक सौ तिरपन में खाली भूमि, नाला और झाड़ी झाकड़ी लगी हुई है। वहीं एक सौ तिरपन ना का खसरा में रेखी ग्राम प्रजापति का नाम दर्ज है, जो वर्षों से वहां पर खेती बाड़ी और ईंट भत्ते का काम करता है। वहीं देव प्रकाश दुबे ट्रेडर्स का काम करते हैं, जो वहां लंबे समय से ईंट विक्रय करने जाते हैं। जहां रेखी राम और पप्पू ने बताया कि उन्होंने सतीश वंशकार को चौकीदारी में रखा हुआ था, जिसके द्वारा ईंट भट्टे में काम करने वाली महिलाओं के साथ छेड़छाड़ की जाती थी। वहीं सतीश वंशकार के द्वारा अवैध रूप से फॉरेस्ट की जमीन पर सुअर पालन किया जाने लगा, जिसके चलते उसे काम से अलग करने की बात कही तो उसके द्वारा साजिश पूर्वक देव प्रकाश दुबे और उन्हें फंसाया जाने लगा और झूठी शिकायत कलेक्टर में दर्ज करवा दी गई। वहीं पटवारी के द्वारा मौके पर पंचनामा बनाते हुए रिपोर्ट कलेक्ट्रेट में पेश की गई है।
तो अपने नाम पे ज़मीन है। अपन मान लो राजू को दिए हैं कुम्हार को खेत बनाने के लिए, वो जो खेती अपनी कहानी एक सौ तिरपन नंबर
कहाँ पे है ये?
जे अपनी जहाँ अपन जे मझगवां क्षेत्र लगता है जो मैं
जी, तो वो जो आरोप लगा रहा वो कौन है और क्या करता था यहाँ?
वो उसको चौकीदारी रखे थे,
ठीक, तो क्या
उसको रखे थे, वो निकलने से मान लो भगते ही नहीं रहा वो।
हम्म, क्या बोलता था कि अ, मतलब मेरी जगह।
जी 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 मेरी जगह है, वो ज़मीन मेरी कहानी मान लो एक सौ तिरपन नंबर।
अच्छा।
वो खेती भी करते हैं।
हम्म, हम्म। और वो जो मारपीट का म, जो है दुबे जी के ऊपर आरोप लगा रहा था, ऐसा कुछ हुआ क्या?
नहीं नहीं ये सब गलत है।
अ, जी, कौन परेशान करता था आप लोगों को और कौन है वे और क्या करता था यहाँ?
सतीश भैया, सतीश थे जो यहाँ चौकीदारी करते थे। पप्पू भैया ने रोका था, वो यहाँ खेती करवाते थे भैया। वो हम लोग घूमने जाते थे तो वो पत्थर मारते थे, परेशान करते थे सभी लेडीज़ों को, सभी प्रकार से।
क्या काम करते हैं आप लोग यहाँ?
ईंट बनाते हैं, बाहर से आए हम लोग।
तो, अ, भैया ने जब उनको निकाला तो वो क्या कर रहा था फिर?
हम लोगों के साथ बहुत कुछ वो करते थे वो।
अब वो जा भी नहीं रहा था यहाँ से क्या? लड़ाई झगड़ा?
नहीं जा रहा था, बहुत परेशान करते थे हम लोगों को, पत्थर वत्थर भी मारते थे। वहाँ निकलना हम लोगों का मुश्किल था।
कल रात भर रगड़े हैं और हमारा सोए नहीं है रात भर।
हम लोग रात भर पूरी रात परेशान हुए थे। दस दस बारह लड़के आए थे यहाँ, तो वे लोग भी हम लोगों को परेशान करते थे। कल
ठीक, नाम आपका?
वंदना कुमार।
इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तब तक के लिए धन्यवाद।